नमस्कार आप देखना सुरू कर चुगे हैं सबसेज नियूज उतरपदेश की कन्नौ जिले में बड़ा हाथसा हुआ है इस वक्त की सबसे बड़ी खबर लखनव आगरा एक्सप्रेस वे पर हुए हाथसे में 6 लोगों की मौत हो गई जबकि 40 से जादा लोग घायल हो गए इन में से कई की हालत गंबीर है सभी को अस्पताल में भरती कराय गया है तो इस वक्त की बड़ी खबर यूपी के कन्नौ से आ रही है घटना कन्नौ जिले के सौरिक थाना के सकरामा इलाके की है सुबकरी 5 बजे लखनव आगरा एक्सप्रेस वे कट 148 पर बिहार से दिल्ली जा रही तेज रफतार सवारियों से भरी प्राइवेट डबल डेकर बस ने सड़क किनारे खड़ी कार में जोड़दार टकर मार दी टकर लगते ही कार एक्सप्रेस वे के नीचे एक खाई में जागिरी बस भी सड़क के की नीचे उतर गई हाथसे में 6 लोगों की मौत हो गई जबकि 40 से ज़्यादा यात्री गंबीर रूप से घायल है कई यात्रियों की हालत गंबीर है मरने वालों की संख्या में इजाफा हो सकता है तो इस वक्त की बड़ी खबर यूपी के कन्नोज से आ रही है आप देख रहे हैं सबसे टेज न्यूज कन्नोज ब्यूरो के रिपोर्ट